हेलो एवरीवन, चलिए डिस्कस करते हैं अपनी रेगुलर एंड इरेगुलर वर्ब की लिस्ट के बारे में। ठीक है, देखिए पहली वर्ब लिखी है यहाँ पर हैव. ठीक है, राइट। यहाँ पर अगर मैं हैज़ हैव हैड की बात करूँ तो हैज़ हैव हैड का हम यूज़ करते हैं पास होने के लिए। जैसे समथिंग बिलोंग्स टू, जैसे मेरे पास एक बोतल है, मेरे पास एक मोबाइल फ़ोन है, मेरे पास खूब सारा पैसा है, तो जो भी पास होने की हम बात करते हैं तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं हैव, राइट। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है हियर, राइट। हियर का मतलब होता है सुनना, ये आपको पता है। हाइड का मतलब छिपा देना। आपको देखिए कि सभी के सभी फॉर्म्स मालूम होने चाहिए। हिट का मतलब क्या होता है? टकराना, राइट स्टूडेंट, इतना समझ में आ रहा है। हम आगे की लिस्ट में बढ़ते हैं। देखिए हिट का मतलब टकराना, ये हमने पढ़ा है। हर्ट का मतलब क्या होता है? चोट पहुंचाना, कीप रखना, राइट। नो का मतलब होता है जानना। And that's all for today. हम अपनी नेक्स्ट लिस्ट नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। Okay, thank you so much.